उंगलियां यू न किसी पर दिखाया करो, खर्च करने से पहले कमाया करो, जिन्दगी क्या है, खुद बखुद ही समझ जाओगे, कभी बरसात में पतंगें उड़ाया करो नमस्कार, स्वावत है आप सभी लोगों का, आपके अपने ऑनलाइन इस्टिटूट टार्गेट वित आलोप में, मैं रभी तिवारी, करेंट अफियर्स की रटलो स्रिंखला में, बरस का दूसरा रटलो लेके आपके सामने उपस्तित हूँ, मातपूर 50 ब्याख्यात्मक ये समर्पित है, उससे पहले मैं संस्थान की तरफ से कुछ जानका नहीं है, आपको प्रेशित कर दूँ, संस्थान में UPPCS से सम्मंदत बैच की गोस्ता हो चुकी है, और उसमें प्रिवेस लगातार प्रिक्रिया लगातार चल रही है, कैसे आप प्रिवेस ले सकते हैं, य इस नंबर पर आपको WhatsApp करना है, एंट्री UPPCS लिखके, जैसे ही आप WhatsApp करेंगे, हमारी टीम आपसे संपर्ख करेंगी, इस कोर्स की विशेष्ता है, कि इसमें प्रारंविक परिक्षा की faculty को बिलकुल अलग रखा गया है, और मुख परिक्षा की faculty को बिलकुल अलग रखा गय की हमारे संस्थान में आएंगे, और मुख परिक्षा की चारों पेपर के बारे में आपको जानकारी देंगे, प्रारंविक परिक्षा में ऐसे विशेष्च्णों का समावेशन किया गया है, जो कम समय में आपको पढ़ा सके, और प्रिष्णों के अनुरूप आपको सके ताकि बदली हुई प्रिकृती में प्रारंविक परिच्छा का जो पेपर है उसे में ज्यादा से ज्यादा प्रिश्ने आपकी रीच में आ सके मैं स्वयम करेंट अफेयर्स और रीजनिंग की कच्छाओं के साथ इस उपी पीचियस बैच में उपस्तित रहोंगा आलोक सर के कुसर निर्देशन में पूरी टीम करीब 16-17 लोगों की टीम आप लोगों के लिए रिसर्च शुरू कर दिया है और 20 तारिक से हमारा बैच प्रारंव हो रहा है तो आपको गारंविक प्रिकिरिया क्या करनी है वाटसब पर एंट्री यूपी पीचियस लिखकर आपको इस नमबर पर वाटसब करना है हमारी टीम आपसे संपर्ग करेगी है ना तो आईए इस रिंखला की सुरुवात करते हैं जवर्जस तरीके से और रटलो करेंट अफ यइक कर सके और सोयलबी उत्तर देने की कोस Right ककी जब हम एक बाल लिखकर उत्तर देते हैं तो पृश्णी चिन्हों बहुत मजबूत हो जाते है क्लियर और कभी भी हम उन प्रिश्णों को भोलते रही तो कोसिस करिएगा कि आप स्वयम भी उत्तर को लिख सके हैं पहला प्रश्ण है और मैं पढ़ना प्रारम करता हूँ अब आईए पहला प्रश्ण है आपके सामने लिखा है नवंबर 2019 में किस राज में राष्टी जंज सिल्प मेला 2019 का आयोजन किया गया चार आपके सामने आपके विकल्फ है जहां पर आप देख पा रहे हैं और इनमें से एक विकल्फ आपको चुनना है पहला विकल्फ है मद्द प्रदेश दूसरा है माचल प्रदेश तीसरा विकल्फ है उरिशा और चौथा विकल्फ है सि जो है किया गया और इसका मुख खुद देश क्या था कि हस्त सिल्प की बस्तुएं बास और आदिवासी जो आभुसर होते हैं हस्त सिल्प की बस्तुएं हैं बास से निर्मित बस्तुएं हैं और जो आदिवासी आभुसर आपके होते हैं पूरे देश के आदिवासियों को यह यहाँ खट्टा किया गया और उनकी कलाव को लोगों को दिखाया गया क्योंकि कभी-कभी क्या होता है बहुत सारे सम्हों के अंदर ऐसी ब्लक्षल पृतिभाय होती है यह कि जो बीच में नहीं आ पाती तो इस प्रकार के आयोजन जब हम करते हैं तो प्रदेश से बाहर निक हुए ऐसे किंद्रों पर आपको बहुतायत मिल जाती है जैसे जब हम प्रियाग राज में होते हैं तो आप देखते हैं कि सांस्कृतिक राष्टी जो एंसी जेट सीसी है आपका सांस्कृतिक के नहीं आपर वहां पर हर वर्स सिल्प मेले कायोजन किया जाता है और पूरे आप से कभई पूछा जाए राष्टी सिल्प मिला कायोजन कहां किया गया था तो इस बार इलावाक में, राष्टी सिल्प मिले कायोजन से किया गया तो आईए往 अगला प्रश्ण आपका यहाँ पर है दूसरा प्रश्ण नवंबर 2019 में निम लिखित में से किस संस्था ने ऑनलाइल बाल यौन उत्पिर्णर एवं सोसर की रोक्थाम के लिए बिसेस इकाई की इस्थापना की है ना तो देखिए इसकी जो इस्थापना की उनकी केंद्रिय अन्वेसर भी उनों ने है के लिए है और इसकी जो अधकार छेत्र था अधकार छेत्र जो है वो संपूर भारत है है ना संपूर भारत है संपूर भारत के अधकार छेत्र में जो CRPC IPC पॉसको यह बहुत सारे जो अपना इसके अंतरगत एकत्रित किये गए है ताकि बच्च प्रश्रा प्रश्रें आपका यहां पर है निम्लिकेत में से किस संसोधन विधियक पर 13 दिसम्ब्र 2019 को राष्टपती ने अपनी स्वी कृति प्रदान की चार आपके ओप्सन है आयोग संसोधन विधियक 2019 ऊचितन नियाले संसोधन विधियक 2019 चित फन्ड विधियक 2019 कमपनी संसोधन विधियक 2019 आप उत्तर प्रेशित करें मैं आपको उत्तर दे रहा हॊं क्लियर हैं देखिए इसका सही उत्तर होगा आयोद आयोद अधिनियम जो 1969 था आयोद अधिनियम 1969 में परवर्तन किया गया है आयोद सस्त्र से संबंदित है जो सस्त्र हम लोग रखते हैं तो यह जो अधिनियम 1969 था इसमें परवर्तन किया गया और परवर्तन करने के बाद आयोत संसोधन विद्यक 2019 हाँ, 23 दिस्टमबर 2019 को राश्पती ने अपनी स्विक्रती दी इसकी कुछ पिरमुक सर्ते हैं मैं आपको बता देता हूँ सस्त लाइसंस की संख्या में कमी की जाएगी सस्त जो लाइसंस किया जाएगा और उनकी संख्या में कमी की जाएगी बिना लाइसंस के सस्त चलाने सस्त का निर्मा करने सस्त का उपयोग करने दिखाने इन्हें सब पर पृतिवन्द है आवाजावी पर भी पृतिवन्द है सस्तरों के तो इस सस्तरों से करके उनके दन्न में जितनी जरूर है उतनी विर्द्धीकर ना सफ्तुर के माध्यम से होने बाले नय अप्राद को चिन्नित करने के उसके दन्न में विर्द्धी करना तो यह इसके प्रमुक प्राप्थ किया गया चोथा हां इसका उत्तर है आपका तेलंगाना है ना तेलंगाना इसका उत्तर है आपका तेलंगाना यहां पर एक NGO है बचपन बचाओ आंदोलन है ना बचपन बचाओ आंदोलन और तेलंगाना पुलिस बचपन बचाओ आंदोलन एक NGO है और तेलंगाना पुलिस य यह दोनों की संयुक्त पहलां बचपनबचाओ आध्यूलन और तेलंगा ना फिले सुझ दोनों की संयुक्त पहला जिसका पिर्मคुब्धिश क्या हूँ पिर्तेग बच्चे को जรूरी और उचित समय पर नयाय प्रदान कणना। जिस बच्चे को नियाए की जरूरत है, उस बच्चे को वो उनवार नीयाए, आवाश्शक नेयाए, जरूर मिले, और उचित सब्वै पे मिले बिनादेरी पर मिले, यह पहली तरह से, यह पहली बार ऐसी कोई प्रिकरी आई है, पहला इस तरीके का जो है, उतलंका नाम परारम किया गया है, आईए चौता पाच्वा प्रश्ने आपका यहां पर है नमंबर 2019 में केन सरकार द्वारा ओइल सीट्स और ओइल पाम की खेती है तू खेती को बराबा देने के लिए सामिल किये गए छे राज्यों में से निम्न में कौन नहीं है तो देखिए ये छे राज्यों जो है 2017 में इससे पहले भी चैनित किये गये थे दो वर्स के लिए वो छे राज्यों अलग थे और इस बार फिर अलग से छे राज्यों को चैनित किया गया है दो वर्स के लिए है ना तो यहाँ पर इन छे राज्यों में से पंजाब सामिल नहीं है, इसका सही उत्तर होगा आपका पंजाब, इसके अलावा जो तीन राज्य है, उसमें गुजरात है आपका, गुजरात है, और इसके बाद जो है, गुजरात के बाद करनाटक है, तो अब आपके छे राज्य है, तमिलाडू, आंद्रप्रदेश, मद्रप्रदेश, गुजरात, करनाटक और इसके बाद जो है महराष्ट, एक और राज्जाप का है महराष्ट, ये छे राज जिसमें सामिल है, तीन यहाँ पर लिखे हैं और आपको तेखना, जाई सम्मिलधान दिवसकत बनाआ जाता है तो देखिए, 11 अक्टूबर 2015 को घोष्ट न की गई थी, सम्मिलधान दिवसके मना ने की तो ये मनाया गया जातां हाँ आपका 26 नमंबर को इससे पहले पिरते 26 नमंबर को विधी दिवस का आयोजन किया जाता था लेकिन 26 नमंबर 2015 से ये सम्मिधान दिवस के रूप में बदल गया और 2015 को भारत का प्रथम सम्मिधान दिवस मनाया गया था विधी दिवस को हमने बदल लिया था किसमे सम्मिधान दिवस में ध्यान रखेगा और क्यों बनाया गया था बाबा साब अमबेट करकी 125 वी जैनती के अफसर पर हम लोगों ने क्या किया था इस आयोजन को किया था प्रधान मंतली जी ने स्वयम इसकी गोशना की थी तो यह है डिटेल है जो इससे सम्मंद्ध है 11 अक्टूबर 2015 से जो विधी दिवस था वो सम्मिधान दिवस हो गया 2015 को प्रधा मनाया जाता था 125 वी जैनती के अफसर पर सुरू हुआ था तब से अब प्रतिक वर्स 26 नमंबर को सम्मिधान दिवस का आयोजन किया जाता है अगले प उत्तर होगा नई दिल्ली यह आयोजन प्रतिक तीन वर्स पर होता है क्यों होता है प्राकृतिक खाद में यह जो खाद हम उपयोग करते हैं उसमें रसायनिक फाम जो रसायनिक जो खाद होती है उसकी भूमका का आकलन करने के लिए और उसे कम से कम करने के लिए इस प्रका जुन कहां किया गया नई दिल्ली में किया गया अगला कुछन हो अपका हाली में ग्हाली और उसको हम लोग कहते हैं न चाइट रिलीफ यू, CRY, इसका full form क्या है? Child relief and EU. द्वारा जारी रिपोर्ट में भारत में बच्चों के पृति होने बाले अपरादों में सरवद एक मामले वाला राज है. सहीट रूप से यहां पर दो राज हैं, उत्तर प्रदेश और मद्द प्रदेश, जो कुल पूरे भारत में होने बाल क्लिए हैं? आईए. नॉमर प्रिश्न की तरफ बढ़ते हैं. एक जानकारी देख लिए, यह UPPCS का नंबर है, संस्थान की तरफ से जानकारी है आपको, और जिन लोगों को खंड सिक्छातकारी के बैच में एडमिसन लेना है, वो भी धुवाधार तरीकी से संचालित हो रह क्लिए है, खंड सिक्छातकारी BEO, स्वर्णे में वेकंसी, 13 वरसवाद, 20 वालों के लिए, तो यह तो हो गया, नॉमर प्रिश्न की तरफ चलते हैं, नॉमंबर 2011 में किस राज में बाहर से आने वाले लोगों के लिए, 24 घंटे से अधिक अब्धी तक रुकने हैं, और यह ह मेघाले राज में हैं, है ना, यह मेघाले राज में हैं, आप ध्यान रखेगा, और हाँ, मेघाले रेजिडेंट एंड सेक्यूर्टी बिल 2019 में ही प्राबधान है, मेघाले रेजिडेंट एंड सेक्यूर्टी बिल 2019 में ही प्राबधान है, जिसमें केम सरकार और राज सरका के करमचारियों को छूट प्रदान की गई है अगर आप 24 घंट से जावें यहां रुखते हैं तो आपको रेजिस्टेशन कराना अनवार है मेगाला इसका सभीत्तर होगा दसमा प्रश्चन 26 मबर 2019 को लोगपाल के चेर्मेन जस्टिस पिनाकी चंद घोस ने भरस्टाचार ब्रोधी लोगपाल के लिए नया लोगो तथा लोगपाल का आदर सभाग के लाज़ किया इसकी चैन प्रिक्रिया किसके द्वारा डिजाइन की गया था तो ये प्रसांत मिस्रा द्वारा ये तो ये आदर सभाग है किसी के धनका लोभ मत करो क्या है किसी के धनका लोभ मत करो ये संस्कृत में भी उस लोगों पर वैड़त है किसी के धनका लोभ मत करो मत करो क्लिया है और यहां पर एक बाताओ के लिए इसका जो आदर सभाख है इसकी सिक्षा एक उपनिसत से ग् पूछ लिया जाए तो उसका नाम है इस वाश्चव उपनिसत्र किस उपनिसत लिया गया है इस वाश्चव उपनिसस से लिया गया सिसी होगा गया प्रिश्चनि 21 में आथमें किर्सी संखिकी पर के आताराष्टी संहेलन का आयोजन कहा किया गया है, है ना? चारों विकल्प आपके यहाँ पर दिख रहे हैं, यह देखिए, हाँ, कहा किया गया है, तो देखिए, आयोजन कहा किया गया, और इसका उद्देश क्या था, दोनों ही चीजें आपको clear होनी चाहिए, आप लोग भी उत्तर अपने प्रिशिद करें तो देखिये इसका जो आयोजन है वो तो नई दिल्ली में किया गया ओभारत में यह पहली बार, नई दिल्ली में हुआ और भारत में यह आयोजन पहली बार हुआ मतलब अंतराश्टी यह है तो इससे पहले कायोजन था वो रोम में हुआ था इसके जो पहले कायोजन था वो कहां हुआ था बताईए रोम में हुआ था अब हम लोगों को ये भी देख लेना चाहिए यहां पर किसका उद्देश क्या था सतत विकास के लच्छों की प्राप्ति के लिए किर्सी के परवर्तन हेतु सांख खिकी की भूम का इस पर विचार किया गया यह इसका प्रमोग उद्देश या विसाय था आए आगे चलते हो बारमा हाले में विसका पहला मुस्लिम योग साधना सिवर का आयोजन कहां किया गया है ना कोट द्वार कहां है अगर राज कूछ आ जाए तो देखीगा उत्तरा ख मुस्लिम महलाए मंपुरुस सामिल हुए और बहुत सारे बुद्धि जी भी मुस्लिम भी सामिल हुए हिन्दुओं ने भी बहुत बड़ी संख्या में इसमें भाग लिया अहीं तेमा प्रिश्ण है लोवी इंस्टिट्यूट तो पहले तो यह देखी एक बार प्रिश्ण में कौन सा है ना तो देखी बरतमान में सर्वदिक राजनेग्स पदों माला देश के तलं चीन दो सोचन सबसे जज्यादा राजनेग्स बाला देश्टिट्यूट की रिपोर्ट की अनुसार सुचका अंधार भारत का इस्थान इस करम में वारह्मा है अगर आपसे आ रहा है आप लोग जब भी जो है वीडियो समाप्त हुआ करें आप जरूर कमेंट किया करें कि वीडियो कैसा लगा और अपने सुझाव प्रिशित किया करें और ये भी लिखा करें कि आप कहां से देख रहा है ये जो प्रियास आप लोगों के लिए किया जा रहा है ये प् खिल सांता कभकी है 2017 की घ्यानकिया राष्टि खिल सांता 2017 क因ɹ ဂश्टि gedaan के मसोदे की समिक्षा है किसकी अदेख्फ्ता मैं विश filtersक्टूं की तेरा सदस्य समीति किषे समीति कितनी सदने कि थे त्या सदस्य समीति का कठन किया बहुत सारे नाम है उसमें तो इसका सही नाम जो सही उत्तर आप लोगों का होगा इसमें इसका सही उत्तर होगा चौथा हाँ मुकुंदम कम सर्मा ये जो है उच्च नियाला के सेवा निर्मत्र नियायाधीस है नियायाधीस उच्च नियाला के सेवा निर्मत्र नियायाधीस है तो इनकी अध्यक्स्ता में 13 सदस्य समीती का गठन यहाँ पर किया ध्यान दिजेगा जिसमें बहुत अच्छे भारत की खलारी भी है जिसमें गणन नारंग, बाईचुंग, भूटिया, फुटवाल खलारी है, पुलेला गोपीचन इन 13 सदस्य लोगों में इनको भी सामिल किया गया है, हम खेल के इस्तर को और बहतर खर चगें, खेल की सुबदाओं को और बहतर कर सकें, से स्विस्स में, खेल के मामने में हमारा दबदबा हो सके, ऐसे बसोदे में जो उप्युक्त संसोदन है और नई सिफारसों के लिए इस समीति का गठन किया गया है आपसे अगर ये पूछा जाए कि मुकद्मकम सर्मा समीति किस से सम्मन्नित है तो आप कहेंगे खेल संत्रा समीति का गठन किया गया है आगे पड़ते हैं आपका भारती रेल में बित्री प्रवंधन संस्थान की इस थापना की गई है कहां की गई है इसका सही उत्तर होगा सिकंद्रावाद में है और इस जादा बताने के लिए नहीं है आपका हाली में भारत इबं जापान की नौशिनाओं के मद्ध हाँ एक्स्प्लोसिब आर्डिनेंड डिस्पोजल माइन काउंटर मेजर पर पहला दुपछी अभ्यास कहां संपन्न हुआ कोच्ची अगर राज पूछा जाए तो केरल किस किस के मद्ध भारत इबं जापान द्याद दिजेगा कोची केरल आया सत्रमा प्रश्ण है आपका यहां पर नवंबर 2019 में केन सरकार द्वारा किस विद्ध्रोही समूँ पर पास साल के लिए प्रतिबंद लगाये गया यह प्रिश्ण इस बरस एक बार पूंचा जा चुका है तो किस समूँ के लिए प्रतिबंद लगाया आप बताइए तो इसका सही उत्तर होगा वो पहला होगा ndfb ndfb पिछले दो बरस में अगर देखा जाए पिछले दो बरस में यह संग्ठन 62 हिंसक घटनाओं में सामिल रहा और यह बोडो लेंड की सुतंदरता के लिए लड़ रहा है और यहां पर पास साल के लिए केंद सरकार द्वारा इसको प्रतिबंदे किया जया है अगला प्रश्ण है आपका यहां पर अठार माप्रुष्ण नवंबर 2019 में किस राज्ज के तहद संचाले जल संसाधन विकास और प्रबंधन ने बाटर चार चेंज प्रियोजना को लांच किया द्य जो आपकी प्रियोजना है इसमें भारत का जो साजीदार देश है वो है नीदर लेंड नीदर लेंड है ना और यह सहरी जल प्रबंधन से जुड़ा है सहरी जल प्रबंधन से जुड़ा है प्रबंधन प्रबंधन से जुड़ा है पहले सबसे पहले चरण में दो राज्यो देखे शुरुबात तो किरल लेकि लेकिए पहले चनल में दो राज्यों को चिन्नित किया गया है किस-किस को गुजरात को और मद्ध प्रदेश को इसके लिए गुजरात और मद्ध प्रदेश को और देश के छे बड़े विश्विध्याला इसमें सामिल है तो भारत और से सम्मन्य थो पूर रूप से दूर करने के लिए प्रियास किया जा रहा है सेव डॉटर से बॉटर है ना दोनों चीज है हमारे लिए बहुत जरूरी है उन्ली इसमा प्रिस्टे आपका जनगर्ना 2021 कितनी भासाओं में की जाएगी आने वाली है जनगर्ना है ना और हम लोग सेगी है जिस्कों कहते हैं आबास पॉल्टल किया इसका सही उत्तर आपका होगा इसका सही उत्तर वहाण कि पूँछा जाकी किषिकी योजना है तो आप क्या कर 21 में प्रिशने की तरफ हम लोग आगे परते हैं, 21 मां प्रिशने, देखिए, ये रीजिनिंग की मेरी किताब है, मैं थोड़ा सा विस्तार से इसके बारे में बता दू, क्योंकि बहुत सारे नए सदस्तों जुड़े हों और आपको हिस्ते रहते हैं, यह पिछले दो बस में स स्वपित की है, आप किसी भी परिश्चा के लिए रीजिनिंग की तैयारी कर रहे हों, SSC से लेके, IS तक, आपके लिए एक किताब एकदम मारक सिद्ध होगी, क्योंकि इसमें कॉंसेप्ट भी है, और प्रेक्टिस सेट भी है, और पूरा रीजिनिंग समाहित की यह हुए है वैसे किताब अलग-अलग दामों पर बिखती है, लेकिन संस्था की तरफ से किताब आपको बहुत नियूंतम दामों में दी जाती है, हैना हम फिरी हम डिलेवरी करते हैं आपके घर तक, मतलब हम फिरी में इसको आपको भीजवाते हैं, कोरियर का डाग का कोई भी पैसा हम आपसे नहीं लेते हैं, अमेजन पर भी किताब उपलब्ध है, जो लोग अमेजन से खरीद हैं, उस किताब को रिव्यू जरूर करें, क्लियर? और आप कैसे डाइरेक्ट संस्थान से किताब मगा सकते हैं, आप पूरे भारत में कहीं भी हो, यह नंबर है 9452 275 777, यहां से हम आपको बेस्ट कॉपी देंगे, और यहां से जो कॉपी भीजी जाएगी, वह सुपकामना हो, सहत में आपको देता हूँ, तो यहां से जो आप किताब मगाते हैं, इस नंबर पर या तो आप वाटसब पर बुक लिक कर भेद दीजे, वाटसब पर बुक लिक कर भेद दी है, तो पूरी रीजनिंग को समयटे हुए, एक आपके भविस्ट का अच्छा वो निर्णा हो सकता है, और आप इस किताब को पर कि किसी और को दे दीजे, गिफ्ट के तरुप है, तो उसके लिए भी बहुत कारगार सिद्ध होगी, चाहे आप बैंक की तयारी करते हैं, चा कैसी है, बहुत सारे लोगों नमगाई है, मुझे मालून है, अगले पी चलते हैं, नागरे करतब पालन अभियान का सुभारम कब किया गया, देखिए, तो देखिए, इसका सही उत्तर आपका 21 में का होगा, परे देखिए, इसका विसाय भी किया गया, 26 नमबंबर 2019 को किया आउन एक का में, मूल करतब हैं आपकी, स्वार्च समयति की सिफारसों की आधार सामिल किये गये थे, याद रखे गया, देखिए, आई मूल करतब्यों के प्रति जागरूप करना कि क्या उनकी मूल करतब हैं, और उनने अवेर करना, इसलिए, नागरे करते पालन अभियान का सुबारं 26 नमबर 2019 को किया गया 22 वाप पुशन है दाजलेंग ग्रीन और वाइट टी सफेज चाय को मिला भौगलिक संकेद कब से प्रभावी हुआ देखे जी आई टेक आप से बहुत पूशा जाता है इसमें इस पे किता आपकी जो है किलास भी लेने वाले हो लग से हां तो ये 24 हां तो ये 24 अक्टूबर 2019 से आपका प्रभावी हो गया factual information है भौगलिक संकेदर 23 वाप उसनो नौर नमबर 2019 को पहली बार Geochemical Baseline Atlas of India कहां जारी किया गया सबसे पहले देखे कि क्यों जारी किया गया नाम क्या है हाँ Geochemical Baseline Atlas of India ये जारी किया गया पर्यावरणिये छती का नुकसान करने के लिए पर्यावरणिये छती कितना नुकसान पर्यावरणिये रूप से हुआ है उसका एक मापन करने के लिए उसकी केलिकूलेशन करने के लिए उसका एक अन्राजर लगाने के लिए इस एटलस को जाड़ी किया गया आपसे पुचा गया किए एटलस कहां जारी किया गया हाँ है तो है हैधराबाद मा जारी किया जारी किया गया तो क्ल worldview च्छति के लिए इसका विस्ता है 24 वाप उसमे 15 नमंबर 2019 को रक्षा मंत्री राजनास सिंग ने सिसेरी नदी पुल का उधगाटन किस राज्ज में किया बताईए सिसेरी नदी पुल बहुत मातपूर है त्यार रखेगा देखे सिसेरी नदी का उधगाटन है वो अरणाचल प्रदेश के निचली दिवांग घाटी में किया गया इस पुल का उधगाटन है ठीक लिए क्लियर एक और विसा है कहां से कहां को जोडता है अगर हमसे प दिवांग घाटी को सियांग छेत्र से जोड़ेगा सियांग छेत्र से दोड़ेगा और यह जो परियोजना पूरी परियोजना है इसका नाम है ब्रहम हांक यह ब्रहम हांक परियोजना के तहप यह पूरा निर्मार किया जा रहा तो अगर आप से पूछा जाए ब्रहम हांक परियोजना किस से सम्मंद्ध है तो भी आपको इस विश्य को कनेक्ट कर लेना है अगले प्रिश्ण की तरफ बढ़ते हैं 25 सरस इंडिया इंटरनेशनल ट्रेट फेर का उधगाटन कहां किया गया सरस इंडिया इंटरनेशनल ट्रेट फेर सरस लामध्यार रखेगा इसका मतलब क्या है देखें ग्रामिर विकास मंत्राले का यह आयोजन था स्वयम सहायता समूग की महलाएं हैं सहरी छेत्र की मागों के हिसाब से राश्टे इस तर की जो मांगें हैं उससे उनको और उनको जागरुप करना कि उनके बनाए जो प्रोड़क्ट हैं वो भले लग इसलिए प्रियास था आपका तो इसका सही उत्तर आपका किसका होगा बताईए दिल्ली होगा और इससे सम्मदित जो मंत्रा लेथा वो ग्रामिण विकास मंत्रा लेथा आईए 26 मा पृष्णा उपका 24 नवमर्द 2019 बाल दिवस की अफसर पर भारत में किस प्रिदस में वाल सम्रक्षड एवम सुरक्षा, आईए, 27 प्रिश्चन, नवंबर 2019 में नवोदय विद्याल है, समीती के लिए मानव संसादर मिकास मंत्रादवाला लांच पोर्टल क्या है, है ना, साला दरपल, साला दरपल, नवोदय के लिए, लांच पोर्टल है, 28 मा, हाली में महराश्च के सावित्री फुले विश्विद्याल है, पूरे में, माइल स्टोन एजूकेशन के साथ किस देश में अपना केंपस स्थापित करने तो समझाता किया, कतर, कतर के दोहा में, ताकि आप्रबासी जो भारतिये हैं, उनकी सिक्षा और बहतर की जा सके, बुरबत्ता युक्त की जा सके, तो नोमरा क्या है, अगर आपसे पूछा गया है, तो खाथ सुचकांग जारी करने वाली संस्ता है, किस विशापर, खाथ कीमतों की बड़े उतार चड़ाओ के आधार पर देशों की रेंकिंग करता है, इसमें भारत को कौन सा इस्थान प्रात हुआ है, आपसे पूछा गया ह तो इसमें भारत का इस्थान है चवाली समा, है ना, चवाली समा, तीन आधार हैं इसके, तीन आधार पे रेंकिंग करता है, नोट करते चलिएगा, तीन आधार पे रेंकिंग करता है, पहला आधार जो है, देश की पिर्ति व्यक्ति जीडिपी, दूसरा आधार जो है, घर वोगन विले के निवाशियों ने किस देश से स्वतंता के लिए मत्दान किया पापुवा न्यूगिनी इससे स्वतंता के लिए मत्दान किया दो डीप समूँ इसमें सामिल थे एक तो वोगन विले था और दूसरा दीप समूँ था बुका दूसरा भी दीप समूँ क्या था बुखा इन दोनों ने एक साथ मतदान किया यहां पर और मतदान के पक्ष में भूट-बहुत पड़े क्लिर है हाँ यहां पर हमेसा अब बोगेन विलव जो है यह तो नया देश होगा आने बाले समय में विस्ट को एक नया देश मिलेगा वह कौंसा होगा दूसी बात एक माउंट आलवी सरवोच माउंट आलवी सरवोच सिखर familiar आपसे हमेशा पूंचा जाता है कहां पर है तो पापुभा नियोगिनी में है अभी तप और कहां पर किस दीप में है वो गिन बिले दीप में माउं टालिवी धियार रखेगा दो तीन बार ये पूंचा जा जा चुका है जोगरफी में अगला प्रिश्ण आपका 31 मा राजपक्षे दोनों भाई राष्ट पती को प्रधार मंत्री हैं सी ऑप्षन आपका सही होगा आये 32 में प्रिश्ण की तरफ यहां प्रबलोग बल रहे हैं जी 20 देशों के संसंदी अद्यक्षों का छटा संम्मेलन कहां आयज जोगा तेजी से उत्तर करें 32 में कव्थ आपके क्या होगा तोकियो जापार 32 में कव्थ तोकियो जापार और इस प्रिश्न है आपका 30 अक्टूबर 2019 को चिली के सेंटियागों में आयोजित होने बाले जलवायू परवितन सम्मेलन को 25 की मेजवानी में असमर्थता जताई अब इस सम्मेलन का आयोजन इस पैन में किया जाएगा इस पैन के मैडरेट में हाँ सरकार गिरोधी प्रधरसनों के कारण सुरक्षा कारणों से असमर्थता जताई है और नय आयोजन इस पैन के मैडरेट में किया जाएगा आये चौरतीसमा प्रश्ण है आपका, हाली में पुराता तो विश्य सक्गों द्वारा, तीन हजार साल पुराने सहर, बेजीरा की खोज किस देश में की गई, पाकिस्तान के, हाँ, पाकिस्तान के खेबर पक्तून प्रांथ में, पाकिस्तान के खेबर पक्तून प्रांथ में, बे जिलेवे च्छतीसमा एक नए सोत के अंसार दनाकिल पर सक्रिये और स्वभाविक रूप से चलने वाला जीवन संभाव नहीं है दनाकिल कहां इस्तित है आप बताइए पैंतीसमा यह बहुत पेपरों में रहा है पिश्री जमाई इथोपिया में इस्तित है आए डी आप्शन सही हुआ च्छतीसमा पृष्ण सेवा पर पाच मी वेस्विक प्रदर्स्नी घैस का एयोजन कहां किया बैंगलूरू में कि आ Uh बेंगलोरू आईटी हम है ग्यारा से बारा सांख्य की और करेंगर मंत्रा लेगारा 27 मां के नीवम राजिस्तरी सांख्य संगिठन संमेलन कहां आजित किया गया चार सहरों के नाम आपको दिये गए ने मैं समत्रा जो मालता था हाली में अंत्राइग गैडा अंत्राइग गैडा जो मादा था इसकी मृत्यू हो गए इसका नाम क्या था बताइए इमान इससे पहले 15 मई 2019 को अंतिम नर की भी मृत्यू हुई थी वही पर जिसका नाम था टॉम अब यह जो प्रजाती है आपकी जिसका नाम समित्रा इगेंडा है यह प्रजाती पूरी तरह बिलुक्त हो चुकी है 15 मई 2019 को यह नर था जो अंतिम नर मरा था वो कौंता टॉम और इमान अंतिम मादा थी उन्तालिसमा पुस्लम समाजर पत्तों की सुर्ख्यों में रहा सोना 1.5 क्या है एक हुमन नाइट रोबोट है जिसे जैपुर के प्रदोगे की संस्थान ने निर्मित किया है जिसकी दो विसेश्था थी पहली विसेश्था थी कि रात में कार करने में दक्ष है अंधेरे में क दक्ष है यह पहली विसेश्था थी अधी यह चार्ज्चिं पॉइंट तक स्वयम पहुंच सकता है मतलब सेंब जब इसकी そन व्यक्ति को बहुत सबसें चर्परि सकता है और इंचार्गी के रेवोट रोबोट है चालीसमा प्रुष्ण आपका नमबर 2019 में किस पत्रका द्वारा स्वस्तो जलवावी परवर्तत 2019 नामक रेवोट आपकी जारी की गई तो चालीसमें का जो सही उत्तर होगा वो होगा लेंसेंट पत्रका द्वारा और सुनिए इसमें बताया गया है कि ज देखिए यहां पर गयहों में 6 प्रतिसाथ चावल में 3.2 प्रतिसाथ मक्का में 7.4 प्रतिसाथ और सोयावीन में 3.1 प्रतिसाथ यह बैस्विक नुकसान होता है प्रति एक डिग्री सेंटिगेट के बरने पर ध्यान दीजेगा तो ग्लोब बार्मिंग का कितना बड़ा प इसकी दूसरी सबसे बड़ी बीमारी है दूसरी सबसे बड़ी बीमारी है फाइलेरिया चलिए उत्तर पर सरकाद्वारा फाइलेरिया उन्मूलन के लिए चलाएगा टीका कर अभ्यान की आयोजन अभिदी क्या है देखिए इसका जो लक्ष हम लोगों ने रखा है वो लक् बखा गया 25 नमंबर से 10 दसंबर 2019 तक सी ओप्शन सई होगा 42 हाली में कार्टो से 3 सेटेलाइट हां 37 अंतरेक्ष संस्थान से इसको किया गया तो आप से पूछा गया है हाली में कार्टो से 3 सेटेलाइट का प्रक्षे पर किस राकेट से किया गया पी एसल भी सी 47 से किया गया कहां से किया गया तो आपको मदब सतीज धवन अंतरेक्षिन सार स्रीहरीकोटा से किया गया तेटालिस मॉप्रिशन है सब्सकार की गोश्रा की गई है ना बिल्कुल और आपनों बताना है कि किसके रेजाइस हेल्फ फाउंडेशन की तरफ से जिसमें डॉक्टरों को विश्विध्यालेयों को और इस छेत में अग्री रूप से काम करने वाले स्वरस्ट के छेत में लोगों को सम्मानित किया ग और अतिती नामक दो नई आईटी पहलों का सुबारम किया गया यह किस मंत्राले से संबंदत है तो देखिए दोनों जो पहले है किस मंत्राले से संबंदत है कारोबार में सुगमता और निगरानी के लिए किंद्रिय वित्र मंत्राले से संबंदत है क्या हो दिस कारोबार मे है बताइए पॉस जल यह फ्य क्या है हमगा कीया है तो यह आपको बताइए क्या करेंगे इज्टमाइल और हम को रोकने के लिए हैं करन लेते हैं प्रिशू शुरूप से WhatsApp hacking को रोकने के लिए पढ़ाया गया इज्राइल द्वारा चार नमबर 2019 से प्रादा भारत की पहली बैस्विक निएंग्ष्राइल प्रदर्शनी विज्जान स्मागम का सुरूबात हुई कोलकता में कोलकता विज्जान समागम कोलकता डी है सही है 47 प्रुष्क है आपका हाली में प्रदेश में पहला हिंदी समाचार पत्थ लांच किया गया जिसका नाम था अरोड़ भूमी पहला हिंदी समाचार पत्थ है अरोणाचल प्रदेश का ध्यान रखिएगा आईए क्लिया है अर्टालिसमा वह कौन भार्ती पत्तकारे जिसे अंतराश्टी प्रेश सुतंतरता प्रुष्कार 2019 से सम्मानित किया गया नेहा दिक्षित और इन्हें प्रुष्कार मिला नियूजार कमर्ण नियूजार कमर्ण आईए प्रिश्ण कई बात पूछा जा चुका है बताइए बिश्ण स्वाचाला दिवस कम मनाया जाता है उन्नीस नमंब्र को और पचासमा और अंतिम प्रुष्ण है हाली में सिन्दू सुदर्सर्थ सेन अभ्यास का आयोजन कहां किया गया तो बताइए इसका सही उत्तरा आपक आप कैसी लगी जरूर लिखिया और आप कहां से मुझे देख रहा है यह बिजरूर लिखिया सर्स्थान में यूपी पेसियास खंडि सिक्चात कारी के बैच लगातास जो प्रिवेश भी चलना है और खंडिसी चात्कारी का बैदुआधार तरीके से संचाले फुरा है इसी तरह मैं हमेशा मेनद करके आप लोग के लिए आता रहूँगा बहुत बहुत सुपकामना है शुपक्रिया नमस्कार लव यू हॉल टेक्या थैंक यू सो मच नमस्कार